नमस्कार दोस्तों, मैं धीरज एक बार फिर स्वागत करता हूं आप सभी का अपने चैनल Inspired Mate में। और आज की इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं concept of gratuity in CTC के बारे में। सो गाइस, हमारे एक सब्सक्राइबर हैं मिस्टर जितेंद्र पटेल जी, जिन्होंने हाल ही में एक कमेंट किया था और बोला था कि सर एक वीडियो बनाएं जिसमें कि हमें बताएं कि Gratuity का कितना परसेंट सैलरी में से डिडक्ट होता है। सो दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको क्लियर कर दूं कि Gratuity कभी भी एम्प्लॉयज की सैलरी से डिडक्ट नहीं होता है। तो गाइस, अगर Gratuity एम्प्लॉयज की सैलरी से डिडक्ट नहीं होता है तो ये कंफ्यूजन आया कहाँ से? और ये कंफ्यूजन सिर्फ जितेंद्र जी की ही नहीं है, ये हमारे जैसे कई सैलरीड एम्प्लॉयज की कंफ्यूजन रहती है। तो ये कंफ्यूजन का जो मेन सोर्स है वो कहाँ से आया, तो उसको हम लोग समझते हैं एक एग्जाम्पल से। सो गाइस, यहाँ मेरे पास दो CTC स्ट्रक्चर्स हैं जिसमें दोनों ही स्ट्रक्चर्स में इन हैंड सैलरी पंद्रह हजार रुपए है, यानी कि एम्प्लॉयज को जो फाइनल डिडक्शंस के बाद जो इन हैंड सैलरी मिलेगी वो पंद्रह हजार रुपए है दोनों ही CTC स्ट्रक्चर्स में। लेकिन अगर आप यहाँ पे CTC देखें तो जो फर्स्ट एग्जाम्पल है उसमें CTC कम है, मगर जो सेकंड एग्जाम्पल है उसमें CTC ज्यादा है। और ऐसा इसलिए है क्योंकि पहले एग्जाम्पल में एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन में सिर्फ पीएफ और ईएसआई रखा है, और यहीं दूसरे एग्जाम्पल में एम्प्लॉयर ने पीएफ ईएसआई कंट्रीब्यूशन तो रखा ही है, साथ ही में Bonus और Gratuity भी ऐड किया हुआ है। मगर Bonus तो साल में एक बार पे किया जाता है और Gratuity तो तब पेबल होता है जब एम्प्लॉयज किसी कंपनी में कम से कम पांच साल काम करे। तो फिर ये दोनों कंपोनेंट्स यहाँ CTC Structure में रखने का लॉजिक क्या है? सो गाइस, लॉजिक तो है, और लॉजिक ये है कि एम्प्लॉयर को ये दोनों अमाउंट कभी ना कभी तो पे करना ही है। जैसे कि Bonus उनको साल में पे करना ही है और Gratuity जब भी एम्प्लॉय अगर पांच साल कंप्लीट कर लेगा ऑर्गेनाइजेशन में तो Gratuity भी उनको पे करना ही पड़ेगा। तो एम्प्लॉयर इन दोनों अमाउंट्स को भी अपना कॉस्ट मान के चलता है और इसी वजह से ये इन दोनों अमाउंट्स को भी एम्प्लॉयज की CTC Structure में शो करता है कि आपकी सैलरी में से मंथली ये भी कॉस्ट है एम्प्लॉयर्स का। तो इसीलिए जो एम्प्लॉयर्स हैं ये Bonus और Gratuity को भी मंथली CTC के अमाउंट्स में ब्रेक करके उसे CTC का पार्ट बना देते हैं और इन दोनों को वो आपकी मंथली सैलरी में शो करके दिखा देते हैं। इससे एम्प्लॉयर्स को फायदे ये होते हैं कि उन्होंने एक तो पहले ही जो आने वाले खर्चे हैं जैसे Bonus और Gratuity, उनको एम्प्लॉयज की सैलरी में ऑलरेडी जोड़ दिया है और इसको जोड़ने से एम्प्लॉयज की CTC बढ़ जाती है, जिससे कि एम्प्लॉयज को लगता है कि उनको ज्यादा सैलरी मिल रही है। तो जितेंद्र जी, आपके लिए बता दूं कि Gratuity एम्प्लॉयज की सैलरी से डिडक्ट नहीं होता है। जो आपकी सैलरी है वो सिर्फ ग्रॉस सैलरी होती है और ग्रॉस सैलरी में से सिर्फ जो एम्प्लॉयज के कॉन्ट्रीब्यूशन हैं जैसे कि PF, ESI, labour welfare fund etcetera, वो चीजें डिडक्ट की जाती है। बाकी ये Gratuity और Bonus एम्प्लॉयज इसलिए ऐड कर देते हैं आपकी CTC Structure के अंदर सो that वो आपको आपकी टोटल कॉस्ट बता सके। मगर ज्यादातर एम्प्लॉयज को इन कॉन्सेप्ट्स की क्लैरिटी नहीं होती है, जिसकी वजह से वो लोग अपनी CTC को ही अपनी मंथली सैलरी मान लेते हैं और जब एक्चुअल में उनकी सैलरी क्रेडिट होती है उनके अकाउंट में तब वो काफी ज्यादा परेशान हो जाते हैं। तो it's better कि आप अपनी सैलरी के बारे में ज्यादा से ज्यादा जानकार बने और इस तरह के कंपोनेंट्स के बारे में जानकारी इकट्ठी करते रहें। और मेरे चैनल पे आपको इस तरह के कंटेंट्स भर भर के मिलेंगे, तो इसी के लिए आपने अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और ये वीडियो अपने सभी सैलरीड फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। Thank you so much for watching this video guys. Have a good day. Bye bye.